हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Reena Real Life में। तो कैसे हैं आप सब? I hope आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो फ्रेंड्स, ये है सुबह का टाइम, मतलब नाश्ता वगैरह हम लोग कर चुके हैं। उसके बाद ये दोपहर का खाना बन रहा है हमारा। और आज मैं जल्दी ही बना रही हूँ, अभी नौ बजे होंगे। तो मैं जल्दी ही बना रही हूँ क्योंकि हमें कहीं जाना है बाहर, तो खाना बना के मैं जाना चाह रही हूँ। तो ये देखिए, मैंने आलू की भुजिया बनाई है, थोड़ी आलू की भुजिया बनाई है और थोड़ी थोड़ी आलू का भरता बनाऊँगी, मतलब आलू चोखा बनाऊँगी। क्योंकि हमारे यहाँ किसी को आलू का चोखा पसंद है, किसी को आलू का मतलब भुजिया पसंद है। तो दोनों टाइप का मैं थोड़ा-थोड़ा बना रही हूँ ताकि जिसको जो पसंद हो वो ले ले। और आज आलू का भरता बनने का मेन कारण यही है कि आज हम लोग khichdi बनाने का सोच रहे हैं, मतलब khichdi बन, बनेगा आज हमारे यहाँ दोपहर के खाने में। तो उसके लिए ये देखिए, मैंने सब्जी छौंक दी है। सब्जी जो भी था हमारे पास, जैसे गाजर, मटर, बीन्स वगैरह, आलू, ये सब मैंने डाला है। जितनी भी सब्जी थी वो सब मैंने डाला है। तो वो सबको मैं पहले अच्छे से फ्राई कर लूँगी, मतलब बहुत अच्छे से फ्राई करूँगी। उसके बाद उसमें मसाले वगैरह डालूँगी।
मम्मी ई वाला ना।
उसके बाद मसाले वगैरह डालने के बाद मैं इसको khichdi के अंदर डाल दूँगी। और ये देखिए, हमारी khichdi इधर बन रही है। मतलब khichdi मतलब क्या, यहाँ पे सिर्फ चावल और दाल है, सब्जी मैं अलग से पकाती हूँ। मतलब सब्जी को अलग से फ्राई करने के बाद उसमें मसाले वगैरह के साथ भूनने के बाद मैं चावल में डाल देती हूँ, तो ये ठीक रहता है। तो ये देखिए, सब्जी भी हमने चावल में डाल दिया है, चावल और दाल में। ये मूंग दाल की khichdi है, हमने मूंग दाल की khichdi बनाई है। और ये देखिए, वो छोटे वाले बर्तन में ये कम पड़ रहा था, मतलब सब कुछ डालते डालते, पानी वगैरह सब कुछ डालते डालते इतना ज़्यादा हो गया था कि हमें फिर बर्तन बदलना पड़ा। तो फिर ये गैस पे चढ़ा के मैं इनको दे दी हूँ चलाने के लिए, क्योंकि चावल फिर चिपकने लगेगा नीचे में। तो इसलिए हमने सोचा कि ये बड़े बर्तन में ट्रांसफ़र कर दिया और ये अच्छा से चलाया भी जा रहा है और बन भी रहा है अच्छे से। और इसको हमने गैस पर अभी चढ़ा दिया है क्योंकि इंडक्शन में ये आएगा नहीं। तो ये देखिए, पतिदेव को लगा दिया है चलाने के लिए और मैं बाकी कुछ काम कर रही हूँ क्योंकि आ, हमें जल्दी जाना है। और ये देखिए, सब कुछ रेडी है, मतलब जाने के लिए हम लोग रेडी हैं लगभग। और इधर देखिए, पानी गर्म किया है पीने के लिए क्योंकि थोड़ी ठंड है और थोड़ा गर्म पानी पिया जाए तो अच्छा लगता है। उसके बाद हम लोग निकल पड़े थे। आज हमें गोलू के स्कूल जाना था, थोड़ा सा कुछ काम था गोलू के स्कूल में। और ये देखिए, गोलू भी जा रहा है। आज छुट्टी का दिन था तो फिर मतलब गोलू स्कूल नहीं गया था, बच्चों की छुट्टी थी, बस बस पेरेंट्स को जाना था। तो हम लोग गोलू को भी लेके जा रहे हैं साथ में और बाइक से जा रहे हैं। धूप है, अच्छी लग रही है धूप।
तो khichdi पर हमने छौंका नहीं लगाया है तो हमने सोचा कि लौट कर आते हैं, फिर khichdi पर छौंका बनाएँगे, खाने का टाइम तब तक हो जाएगा और खाना खाएँगे। और ये देखिए khichdi पे छौंका लगाने के लिए ये जो शुद्ध देसी घी है, जो हम लोग घर पे ही बनाते हैं, वो हमने यूज किया है। तो इसी से छौंका लगाते हैं तो अच्छा लगता है, khichdi का टेस्ट बढ़ जाता है, बहुत ही अच्छा लगता है। और यहाँ पे थोड़ा सा डालेंगे हम लोग पंचफोड़न पंचफोड़न डालेंगे थोड़ा सा और थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। उसके बाद इस छौंका बन मतलब ये उबल जाएगा, उसके बाद तेल को मतलब ये छौंका को डाल देंगे khichdi के ऊपर और ये काफ़ी अच्छा बन के तैयार हो जाता है और बहुत टेस्टी बना था, अच्छा लगा खाने में। और छौंका वगैरह लगने के बाद ये देखिए हमारी प्लेट लगी है, khichdi, चोखा और पापड़, अचार। तो आज का छोटा सा ब्लॉग अगर फ्रेंड्स अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा और वीडियो को शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ, ताकि मुझे थोड़ी सी हेल्प मिल सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय। अपना ख्याल रखिएगा और मेरा भी ख्याल रखिएगा और मेरा सपोर्ट बनाए रखिएगा।